हेलो फ्रेंड्स, Kha Pee Lo किचन में मैं Bharti Bhawsar आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज सेहत से भरपूर हम हेल्दी प्रोटीन पाउडर बनाएँगे। ये बुज़ुर्गों के लिए बहुत ही हेल्दी पाउडर है और सर्दी के मौसम में तो ये बहुत ही अच्छा है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और साथ में मैं टिप्स भी शेयर करूँगी। तो चलिए बनाते हैं हेल्दी प्रोटीन पाउडर। तो इसके लिए मैंने ये ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, ये मखाने लिए पचास ग्राम के करीब। और आप इसमें क्वांटिटी मखाने की बढ़ा भी सकते हैं, आप सौ या डेढ़ सौ ग्राम मखाने भी ले सकते हैं। और एक बाउल मैंने ये पचास ग्राम के करीब काजू और पचास ग्राम के करीब बादाम लिया है और पचास ग्राम ही खसखस लिया है। और ये तीनों ही बहुत हेल्दी ड्राई फ्रूट्स हैं। तो सबसे पहले मैं मखाने को ड्राई रोस्ट कर लूँगी। ये करीब तीन से चार मिनट में अच्छे क्रंची हो जाएँगे, जिससे इनका पाउडर बहुत अच्छे से बन जाएगा। हमको फाइन पाउडर बनाना है, इसलिए इनको क्रंची करना बहुत ज़रूरी है। और ये हड्डियों को मजबूत करने वाला मखाना होता है। मखाने के बारे में तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, ये डायबिटीज़ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है और साथ ही में हड्डियों को मजबूत और कमज़ोरी को भी दूर करने वाला होता है। और ये अब हमने काजू ले लिए हैं, ये भी हड्डियों को मजबूत करता है। और बादाम है, इसके बारे में तो आप जानते ही हैं कि ये कितना अच्छा प्रोटीन का स्रोत है। और अब इनको भी हम क्रंची कर लेते हैं तीन से चार मिनट के लिए। और अब हम खसखस ले लेते हैं, इसको भी दो मिनट के लिए ही रोस्ट करेंगे क्योंकि ये जलने का डर रहता है। और यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। और ये हमारी खसखस भी सिक चुकी है, दो से दो से तीन मिनट ही सेकना है। और ये हमारे सभी ड्राई फ्रूट्स जो है ड्राई रोस्ट हो गए हैं और इसको ठंडा कर कर ही पीसना है हमको। तो सबसे पहले हम मखाने को पीस देंगे और साथ में ही इसका अच्छा सा पाउडर बनाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये फाइन पाउडर बनकर तैयार हो गया है क्योंकि हमने रोस्ट किया था और जिससे कि ये प्रोटीन पाउडर जो है ख़राब भी नहीं होगा सेकने के कारण। और साथ में अब हमने बादाम और काजू ले लिए हैं, इसको भी हम पहले पीस लेंगे और इसी को थोड़ा पीसा हुआ है, अब हम इसी में ही खसखस डाल देंगे जिससे कि ये अच्छा सा फाइन पाउडर बन जाएगा। यदि फाइन नहीं भी बनता है तो कोई बात नहीं, अच्छा सा टेस्ट लगता है, हल्का दरदरापन भी आए तो भी कोई बात नहीं है। और इसको हम पीस लेंगे और ये हमारा पाउडर बनकर सभी रेडी हो गए हैं। इन सबको एक बाउल में मिक्स करते जाएँगे और आप चाहें तो इसमें मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। दस दस रुपए वाले दो पैकेट आते हैं, आप उनको भी डाल दीजिए। और आप चाहे तो इसमें मखाने की मात्रा बढ़ा सकते हैं। और मखाने तो आप जानते हैं कैल्शियम से भरपूर होता है और काजू भी कैल्शियम से भरपूर होते हैं, तो ये एक बहुत ही हेल्दी पाउडर है। तो इस पाउडर को पीने का तरीका बता देती हूँ मैं।
इसको अपने को एक गिलास दूध में एक चम्मच ये पाउडर डालना है, या आप चाहें तो दूध में उबाल भी सकते हैं। वैसे आप एक चम्मच पाउडर डाल दें और साथ में ही इसको गर्म दूध में सुबह या शाम आप कोई भी समय ले सकते हैं, या दोनों टाइम चाहें तो दोनों टाइम ले सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होता है और साथ ही में ये जो है अपने सेहत से भरपूर है। तो अब चलते हैं आज के टिप्स की ओर। तो आज का टिप्स है, बेटी की शादी में हमको चार चीज़ नहीं देनी चाहिए। वो चार चीज़ कौन सी हैं? सबसे पहले एक सुई, जो कि नहीं देना चाहिए बेटी की विदाई में कन्यादान के समय। एक झाड़ू है, ये भी कन्यादान के समय नहीं देनी चाहिए। और जो छन्नी होती है, आटे की छन्नी, पानी छानने की छन्नी या चाय की छन्नी, ये भी नहीं देनी चाहिए। और अचार की बरनी या अचार भी नहीं देना चाहिए कन्यादान के समय। तो आप ये टिप्स को ज़रूर अपनाइएगा। Thank you for watching. आप मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.